नमश्कार आप देख रहे हैं The Netizen News मैं हूँ आपके साथ पूजा ये रुख करते हैं आज की बड़ी खबरों की और इंदोर के परदेशी पुरा थाना शेत्र मेक युफ्ती ने प्रेम प्रसंग के चल तेज पांसी लगा कर आत्मा हत्या कर ली पुलिस ने मामला दर्च कर शवफ को पोस्ट मार्टम क्लिया अमबा इस्पताल पहुंच आया है दरसले दोर परदेशी प्रा पुलिस को सूचना मिली थी कि शेत्र के जीवन की फेल में रहने वाली युफ्ती प्रिया ने फांसी लगा कर आत्मा हत्या कर ली मौके पर पहुंची पुलिस ने जब देखा तो युफ्ती बात्रों में फांसी के फंदे पर लटकी हुई थी मौके पर पहुंची एफसल की टीम में शेव को फंदे से उतार कर मर्ग कायम कर पोस्ट मार्टम क्लियांबा इस्पताल पहुंचाया है परिजनों के मताबिक युफ्ती का परोस में ही रहने वाले किसी युवक से प्रेम प्रसंग चल रहा था उसी के चलते युफ्ती ने फांसी लगा कर आत्मा हत्या की है युवती का नाम प्रियारेंगे बताए गया है वह युवती के प्रेमी से भी पुलिस ने बातचीत कर बताया कि युवत को पहले भी वेदम की दे चुकी थी अगर वह बात नहीं करेगा तो मैं फांसी लगा लोगी उसके बाद युवत ने बात परना बंद कर दिया था इसी के चलते युवती ने कदम उठाया है फिलहार पुलिस मामले की जाच कर रही है कर पताए नियहां के बीच मातब ने को बात देगे तर लाश जो पुलिस वालाने थाने कंदर मेको बताया कि बोले युप अबाटकी ने के बोला कि मेरे बाप की ओलादी में फांसी लागा हुए उस ने कुछ भूला जब लाजिए है था कुछ ने कुछ ने कुछ ने पर पेतालीस मिट पर उन्चाल करा था एक मिनिट पेतालीस सेकंड बात वी है अब क्या बात हुए उसमें उसमें जीवान की वहल मेरता तब पता चला आपको गे अपकी बच्ची ने वगे क्या अब पांच बई एक मेरी मा बातरूं कर ने लेटिंग बातरूं में गई माने दरवाय घटकरा नहीं खुला तो चिल्ला चोड़ूई उसके बाद में पता चला आप अंदर से लॉक लगा अपके लगते हैं लड़के फादर उसमें आपका नाम अनिल गुसायवाली अपने बात्रूम में कमच्छे से फासी लगा लिए प्रारंभीक सुचना पर पुली स्थाना प्रदेशिपुरा से अधिकारी गए जो मौके पे देखा तो उसने अपने बात्रूम का दरवाजा बंद कर लिया था और फासी पे लटकी हुई थी तो प्रारंभीक तोर पे तो फासी लगाना प्रतित हुआ है पुस्ताज में पता चला है कि वह पास में रहने व फासी लगा लिये जिस लड़के से प्यार करती उससे भी बात्चीत की उसने भी बताए कि इसके दोरा पूरो में भी मुझे जब भी बात नहीं करते थे तो फासी लगाने की दमकी देती थी तो इसी अधार पे ऐसा लगा कि कल भी वह उसको मेसेज किया था कि अगर तुम नहीं करोगे तो मैं फासी लगा लूँगी तो उसी दोरान इसके नहीं फासी लगा लिये और भी मर्ग जयांच में ले लिया गया है पी एम के लिए सो एमाय बेज दिया गया और जो भी पी एम रिपोर्ट के आई गो उसके में अगरिम कारवाई की जाईगी अभी तक ना सुसाइट डूंट मिला है ना कोई ऐसा मिला है लड़के से ही चर्चा हुई जिसमें उसने लड़के नहीं बताया है कि इसने मेरे को मेसेज किया था कि अगर बातचीत नहीं करोगी तो मैं फासी लगा लिगूँगा लड़के का ये भी कहना है कि एसा हो हर बार जब भी बात्चित नहीं करते थे तो आप फासी लगाने की दमकी दे देती थी फ्लाल अभीकली बस इतना है लगातार खबरों के लिए आप देखते रहें देटीजन न्यूस अमश्कार